जिला कांग्रेस कमेटी किसान विभाग की तरफ से जिला अधिकारी को ज्ञापन के माध्यम से किसानों पर हो रहे अत्याचार के खिलाफ एक ज्ञापन जिला अध्यक्ष किसान विभाग सच्चिदानंद गौड़ के नेतृत्व में ज्ञापन दिया। इस मौके पर जिला अध्यक्ष सच्चिदानंद गौड़ व सुनील चरोरा ने कहा कि जिस प्रकार मोदी हिटलर शाही से सरकार चलाने का काम कर रहे हैं, आज देश भर में बासठ करोड़ किसान मजदूर व 250 से अधिक किसान संगठन इन काले कानूनों के खिलाफ उठ रहे हैं। पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी व उनकी सरकार अब सब ऐतराज दरकिनार कर देश को बरगला कर रहे हैं। अन्नदाता किसान की बात सुनना तो दूर, संसद में उनके नुमाइंदे की भी आवाज को दबाया जा रहा है। उन पर आंसू गैस के गोले और पानी की बौछार से उनका रास्ता रोकने के काम कर रही है, लेकिन वह अन्नदाता अब रुकने वाला नहीं है, वह अपने हक की लड़ाई लड़ेगा। इस मौके पर पूर्व जिला अध्यक्ष सुभाष गांधी, पूर्व शहर अध्यक्ष सैयद मुनीर अकबर ने कहा कि कांग्रेस पार्टी किसानों के हित में संघर्ष करती है और अन्नदाताओं के साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनकी लड़ाई में कांग्रेस पूरी तरह उनके साथ है। जिस तरह भाजपा सरकार न संघीय ढांचे का उल्लंघन कर संविधान को रौंद कर संसदीय प्रणाली को दरकिनार कर बहुमत के आधार पर बाहुबली मोदी सरकार ने संसद के अंदर तीन काले कानून जबरन तथा बगैर किसी चर्चा व राय मशवरे के पारित कर लिया। यहाँ तक कि राज्यसभा में हर संसदीय प्रणाली व प्रजातंत्र को तार तार कर यह काला कानून पास किया है और किसानों को सरकार न्यूनतम समर्थन की कानूनी गारंटी और मंडी व्यवस्था खत्म न होने की गारंटी दी जाए। इस मौके पर पौरुष शर्मा, चौधरी शिवपाल सिंह, शिव कुमार शर्मा, जयप्रकाश यादव, प्रशांत वाल्मीकि, पूर्व मंत्री हर्षवर्धन वाल्मीकि, आरिफ कुरैशी, राकेश चौधरी, अनिल शर्मा, सुशील चौधरी, राकेश भाटी, मनीष चतुर्वेदी, डॉक्टर एस डी शर्मा, नाफे अंसारी, इजराइल खां आदि लोग मौजूद थे। बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।